आज हम होली स्पेशल गिफ्ट हैंपर बनाने वाले हैं जिसके लिए हमीच चाहिए एमडी एफ एमडी एफ बोर्ड स्कॉय शेप में 11 से 9 चीज में कुछ वुटन के पीसे डिफरेंट डिफरेंट साइजिस में साइजिस को में बाद में बताऊं यह आपको करते टाइम वेलवेट फैप्रिक की जगह कोई और फैप्रीक का भी यूज कर सकते हैं या फिर आप वेलवेट पिपर का भी यूज कर सकते हैं लेज कुछ डेकॉरेटिव आइटम लाइक चेन हाप बीड स्टार लेट फ्लार तो हम यहाँ पर पॉलिवेट वाइट फैप्रिक को हम इसके उपर पेस्ट करेंगे पेस्ट करने के लिए यहाँ पर हम यूज करेंगे पॉलिवेट वाइट फैप्रिक को पेपर और फैप्रिक को काफी अच्छे चे और स्टेन फ्री पेस्ट करता है यहाँ पर हम यूज करेंगे यह देखिए इसे अच्छे हम स्प्राइड करेंगे अब हम इस पर पैप्रिक को चिपकाएंगे यह देखिए कबर हो तुक है अब हम इसे साइड में रख देते हैं हम बोटन के पीसिस को लेंगे यह मैंने लिया एक से तीन इंचीज में इसके हम चार पीस लेंगे यह लिया हमने दो चे आठीन चीज में इसके दो पीस लेंगे यह लेंगे हम 2-10 इंचीज में 2 पीश यह लेंगे हम 1-10 इंचीज में 2 पीश यह लेंगे हम 1-12 इंचीज में 3 पीश इन सबको हम वैलवेट टाप्रिक से कवर कर लेंगे यह देखिए सारे कवर हो चुके हैं अब हम इन सबको सेट करके पेस्ट करते जाएंगे इन सबको हमें इंसेंट पेस्ट करना है तो यहां पर हम यूज करेंगे पॉलिफिक टेल ग्लू का जो की चीजों को इंस्टेंट अब बहुत ही स्टोंगली पेस्ट करता है इसके साइडों में हम ग्लू लगाएंगे और यहां पर हम इने चिपकाते चले जाएंगे साथ ही साथ ग्लू को जल्दी ट्राय करने के लिए हम स्प्रेय करते जाएंगे इनको हम यहाँ पर साइडों में लगाएंगे आप देख लगते हैं काफी स्ट्रॉंगली पेस्ट हुआ है अब हम इने डेकोरेट करेंगे अब हम इने डेकोरेट करेंगे लेज लगाएंगे यह देखिए काफी एक्षे पे पेस्ट हुआ है अब हम इन सब को लगाते चले जाएंगे यहां पर हम कम-कम अत्रा में ग्लुका यूश करेंगे साथी साथ इस्प्रे अक्टिवेटर को स्प्रे करते जाएंगे साथी साथी स्प्रे अक्टिवेटर को स्प्रे करते जाएंगे स्प्रे अक्टिवेटर को स्प्रे जाएंगे चोटे-चोटे बीट एन स्टार्ट को लगाएंगे हम यह थी हकर होली स्पेसल गिफ्ट एंप बिलकुल रेडी हो चुका है आप काफी सुंदर लग रहा है आप इसा होली के लिए या किसी भी चीज के लिए ऐसा गिफ्ट हैंपर यूज़ कर सकते हैं काफी सुन्दर लगेगा अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इसी तरीके की और भी वीडियो के लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं